कर्क राशि वालों पर चलेगी शनि की ढैया। शनि की ढैया के दौरान कर्क राशि वालों को रहना होगा थोड़ा सतर्क। कर्क राशि वालों के जीवन में आएगा बड़ा बदलाव। कर्क राशि वालों को सेहत का रखना होगा ख्याल। वाहन भी सावधानी से चलाना होगा।
सभी दर्शकों को मेरा गुरमीत बेदी का नमस्कार। कर्क राशि पर शनि की ढैया 17 जनवरी 2023 से शुरू होने जा रही है और ये अढ़ाई साल यानी 29 मार्च 2025 तक रहेगी। आज की मेरी ये पोस्ट इसी विषय पर है कि शनि की ढैया कर्क राशि वालों के लिए कैसे रहने वाली है, कर्क राशि वालों को शनि की ढैया के दौरान कहां कहां दिक्कत आएगी, कहां कहां उपलब्धि हासिल होगी और शनि महाराज कर्क राशि वालों को इस ढैया के दौरान क्या क्या देकर जाएंगे। यहां मैं यह स्पष्ट कर दूं कि कर्क राशि के बारे में यह भविष्यवाणी जो है ये लगन के आधार पर नहीं बल्कि चंद्र राशि के मुताबिक है। जिस व्यक्ति की कुंडली में जन्म के समय चंद्रमा कर्क राशि में बैठे होते हैं उस व्यक्ति की कर्क राशि होती है। मैं सबसे पहले दर्शकों को बताना चाहूंगा कि शनिदेव को हमारे ज्योतिष में और हमारे नवग्रहों में एक प्रमुख स्थान हासिल है। इन्हें न्याय का देवता और कर्म का कारक माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि शनिदेव जिस पर प्रसन्न हो जाएं उसे रंक से राजा बना देते हैं और जिन पर उनकी क्रूर दृष्टि पड़ती है उस व्यक्ति की मुसीबतें बढ़ जाती हैं। ऐसा भी माना जाता है कि हमारे इसी जीवन में शनि हमारे कर्मों के मुताबिक हमें फल देते हैं। वैदिक ज्योतिष में शनि को सबसे मंद गति से चलने वाला ग्रह माना जाता है और एक राशि में यह अढ़ाई साल तक रहते हैं। यही वजह है कि शनि का प्रभाव व्यक्ति पर अधिक समय तक रहता है। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि शनिदेव 17 जनवरी मंगलवार की शाम को मकर राशि से निकल कुंभ राशि में गोचर करेंगे, जहां पर वह 29 मार्च 2025 तक विराजमान रहेंगे और उनका गोचर शुरू होते ही मिथुन राशि और तुला राशि पर शनि की ढैया समाप्त हो जाएगी। कर्क राशि और वृश्चिक राशि पर शनि की ढैया शुरू हो जाएगी। इस तरह धनु राशि पर साढ़े सती समाप्त हो जाएगी और मीन राशि पर साढ़े सती का पहला चरण शुरू हो जाएगा। कर्क राशि वालों पर 29 मार्च 2025 तक शनि की ढैया का साया रहेगा, इसलिए इस दौरान आपको बेहद सतर्क रहना होगा, खासकर उन लोगों को जिनकी कुंडली में शनि की स्थिति कुछ कमजोर है। इस साल की शुरुआत में ही शनि आपके सातवें भाव से निकलकर अष्टम भाव में गोचर करेंगे, जिसे शनि की ढैया कहा जाता है। शनि के प्रभाव से आपको मानसिक तनाव, कैरियर में दिक्कत आ सकती है। धन से जुड़े मामलों में आपको सावधान रहना होगा। शिक्षा से जुड़े मामलों में भी शनि थोड़ा कठिनाई दे सकते हैं। देवगुरु बृहस्पति साल की शुरुआत से लेकर 22 अप्रैल तक आपके भाग्य स्थान में गोचर करेंगे और आपके भाग्य और धर्म भाव को मजबूत करने का काम करेंगे। 22 अप्रैल को भाग्य स्थान से निकलकर दशम भाव में जो गुरु का गोचर है वो राहु से युक्त होकर के गुरु चंडाल दोष का निर्माण करवाएगा। शनि की नीच दृष्टि आपके लिए थोड़ा कष्टकारी साबित होगी। इस समय आप दूसरों की बातों में आकर अपनों को भी पराया कर सकते हैं, इसलिए सतर्क रहना होगा।
कार्यस्थल पर आपके शत्रु लगातार आपको परेशान कर सकते हैं। राजनीति से जुड़े लोगों को कठिनाई हो सकती है। अष्टम भाव में शनि होने के कारण आपको अपने स्वास्थ्य पक्ष का भी खास ख्याल रखना होगा। आपको अपने कार्यस्थल पर सतत रूप से विघ्न आने के योग हैं, लेकिन गुरु के भाग्य में होने से आप ऐसी स्थितियों से बाहर भी निकल आएंगे। इस साल गुरु आपके भाग्य में वृद्धि करेंगे। राहु के कारण आप कठिन से कठिन समस्या का बड़ी चतुराई से हल भी कर निकाल लेंगे। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि अप्रैल में शनि का आपके आठवें भाव में गोचर जो है वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ में थोड़ी समस्याएं ला सकता है। आपके कर्मचारी या सहयोगी कार्यस्थल पर आपकी इमेज को खराब करने की कोशिश कर सकते हैं। इस दौरान आप अपने आप को काफी भटका हुआ और थोड़ा कमजोर महसूस कर सकते हैं। आपको करीबी दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ थोड़ा संबंधों में तलखी आ सकती है, इसलिए आपको सतर्क रहना होगा। फिर जुलाई के महीने में शनि जो है आपके सातवें भाव में गोचर करेंगे। यह समय आपके वैवाहिक जीवन के लिए थोड़ा राहत भरा साबित होगा। जो सिंगल लाइफ जी रहे हैं उनका लव पार्टनर उनको मिल सकता है। प्रेम विवाह के योग भी बन रहे हैं और यह अवधि उन लोगों के लिए विशेष रूप से अनुकूल रह सकती है जो वकालत में या फिर चिकित्सा के पेशे में है। कर्क राशि वालों को शनि के ढैया के दौरान विशेष सावधानी बरतनी होगी, खास करके अपने स्वास्थ्य पक्ष को लेकर। वाहन चलाते समय सावधान रहना होगा, बेफजूल के वाद विवादों से दूर रहना होगा। इसके अलावा इस ढैया के दौरान शनिदेव आपके कैरियर को ऊंचा उठाने का काम भी करेंगे। आज की पोस्ट में बस इतना ही। मेरे पेज से जुड़े रहिए, इसे फॉलो करते रहिए। मैं गुरमीत बेदी।